भोजपुरी सिनेमा और गायकी के सुपरस्टार खेसारी लाल यादव ने अपना पुराना दर्द बुधवार को जाहिर किया। उन्होंने कहा कि अपने करियर की शुरुआत में लोगों के उपहास का सामना उन्हें करना पड़ता था। खेसारी ने बताया कि वे अपने करियर की शुरुआत लौंडा नाच से किए थे, तब इसे हेय दृष्टि से देखा जाता था। उनका ये दर्द तब उमड़ा जब भोजपुरी के महान कलाकार भिखारी ठाकुर के साथी रामचंद्र माँझी को राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने पद्मश्री से सम्मानित किया। रामचंद्र माँझी भी लौंडा नाच से जुड़े कलाकार रहे हैं। खेसारी ने उन्हें बधाई देते हुए इसे गर्व का पल बताया। उन्होंने बताया कि रामचंद्र माँझी उनके जैसे सभी कलाकारों के लिए आदर्श रहे हैं, आज भी हैं और आगे भी रहे। आपको बता दें कि खेसारी लाल यादव मूलतः बिहार के सारण यानी कि छपरा जिले के रसूलपुर चट्टी गांव के रहने वाले हैं। उनका परिवार बेहद गरीब था, इतना कि वे एक साइकिल भी नहीं खरीद सकते थे। खेसारी शुरुआती दिनों में ग्रामीण क्षेत्रों में होने वाले छोटे मोटे आयोजनों में नाचा करते थे। लौंडा नाच की विधा में लड़का ही लड़की का वेश धारण करता है। इससे खेसारी को थोड़े बहुत पैसे मिला करते थे। बाद के दिनों में वह आजीविका के लिए दिल्ली चले गए और वहां फुटपाथ पर लिट्टी बेची। वे फिर से बिहार आए तो उनके गाने को पसंद किया जाने लगा और उनकी किस्मत ही खुल गई। भोजपुरी के शेक्सपियर कहे जाने वाले भिखारी ठाकुर की मंडली में काम कर चुके रामचंद्र माँझी को कला के क्षेत्र में उत्कृष्ट कार्य के लिए पद्मश्री वर्ष 2021 सम्मान से नवाजा गया है। राष्ट्रपति भवन के दरबार हाल में मंगलवार को भव्य समारोह में राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने उन्हें पुरस्कार प्रदान किया। वह भिखारी ठाकुर के लौंडा नाच मंडली के कलाकार रहे हैं। चौरानवे वर्ष की उम्र में उन्हें पद्मश्री अवार्ड दिया गया है। इससे पहले राज्य सरकार उन्हें पुरस्कृत कर चुकी है। उन्हें पुरस्कार मिलने से सारण के कलाकारों में हर्ष का माहौल कायम है। पद्मश्री मांझी सारण जिले के नगरा प्रखंड के तुजारपुर गांव के रहने वाले हैं। उनको संगीत नाटक अकादमी अवार्ड 2017 में मिल चुका है। उसमें उन्हें राष्ट्रपति ने प्रशस्ति पत्र के साथ एक लाख रुपए की पुरस्कार राशि भेंट की थी। रामचंद्र माँझी ने बताया कि वे 10 वर्ष की आयु में भिखारी ठाकुर की मंडली में शामिल हुए और लौंडा नाच करते थे। आज भी चौरानवे वर्ष की उम्र में वह नाच कर सकते हैं। कहते हैं, आज भी मेरे अंदर का कलाकार जिंदा है। कलाकार कभी बूढ़ा नहीं होता। सम्मान मिलने से अन्य कलाकार भी प्रोत्साहित होंगे।